मेरी लास्ट वीडियो में मैंने रेगुलर Pension loan के बारे में सारी की सारी जानकारी आपको दे दी थी। आज की वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ Family Pension loan के बारे में। आपको बताने वाला हूँ आखिर क्या होती है Family Pensioner loan और आखिर कौन कौन से ऐसे फॉर्मेलिटीज़ है जिनको हमको फुलफिल करना पड़ता है अगर हम एक फैमिली Pensioner है और Bank में जाकर एक Pension loan को अप्लाई करना चाहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। Family Pensioner loan के बारे में जानने से पहले हमें ये जानना पड़ेगा आखिर कौन से व्यक्ति होते हैं फैमिली Pensioner। Family Pensioner वे लोग होते हैं जो on behalf of the death of the regular pensioner pension को यहाँ पर ले रहे हैं। मतलब अगर कोई एक रेगुलर Pensioner थे और उनकी death हो चुकी है और उनके death होने के बाद उनके जो बेटर हाफ है या फिर जो उनके स्पाउस है उनको पेंशन मिल जा रही है, चाहे फुल मिल रही हो चाहे आधी मिल रही हो, लेकिन पेंशन मिल रही है, तो वही कहलाते हैं फैमिली Pensioner. अब फैमिली Pensioner भी अगर आप चाहें तो Bank में जाकर Pension loan apply कर सकते हैं, लेकिन फैमिली Pensioner के लिए कुछ अलग से रेस्ट्रिक्शन लगाए गए हैं बैंकों द्वारा और उन रेस्ट्रिक्शन उन कंडीशन के बारे में आज की वीडियो में मैं वन बाय वन आपको बताने वाला हूँ। पहला फैक्टर रखा गया है age factor. Minimum age family pension loan को अप्लाई करने की कुछ भी नहीं रखी गई है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा कंपलसरी नहीं है जो फैमिली Pensioner है वो एक रिटायर्ड पर्सन हो, तो इसीलिए मिनिमम एज कुछ भी नहीं रखा गया है। लेकिन जो मैक्सिमम एज रखा गया है वो रखा गया है 76 ईयर्स, यानी कि छिहत्तर साल। छिहत्तर साल से ऊपर अगर आपकी उम्र हो चुकी है और आप एक फैमिली Pensioner है तो आप Family Pension loan apply नहीं कर सकते। रीपेमेंट पीरियड भी ठीक उसी तरह से रखा गया है। अगर आपकी उम्र बहत्तर सालों से नीचे है तो आपकी मैक्सिमम रीपेमेंट पीरियड आ जाती है छः साल, यानी कि छः बहत्तर महीने। और अगर आपकी उम्र बहत्तर सालों से ऊपर हो चुकी है तो रीपेमेंट पीरियड आपकी जो मैक्सिमम रीपेमेंट एज है जो कि रखी गई है सेवेंटी एट ईयर्स, उसके बेसिस पर ही यहाँ पर आ जाती है। तीसरी कंडीशन है पेंशन पेमेंट ऑर्डर, यानी कि आपकी जो फैमिली पेंशन पाने की पीपीओ ऑर्डर है वो जिस भी Bank में आपने मेंटेन कर रखा है उसी Bank में जाकर आप Pension loan को अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपने एक Family Pension loan ले लिया है उस Bank से तो आप अपनी पीपीओ अकाउंट या फिर आप अपनी जो सेविंग अकाउंट है, पेंशन अकाउंट है, उसको किसी भी दूसरे Bank में ट्रांसफ़र नहीं करवा सकते हैं। तो ये भी आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट कंडीशन है E M I N M P ratio जो रखा गया है 33%। इसका मतलब ये हुआ आपकी जो नेट मंथली पेमेंट है, जो आपकी पेंशन अमाउंट है, उससे आप मैक्सिमम 33% ही एज ए ई एम आई कटवा सकते हैं, आपकी चाहे एलिजिबिलिटी Pension loan की जितनी भी हो। से आपकी दस हज़ार रुपये पेंशन आ रही है तो उससे आप मैक्सिमम तीन हज़ार तीन सौ रुपये ही एज ए ई एम आई कटवा सकते हैं फॉर Family Pension loan. उससे ऊपर अगर आपकी एलिजिबिलिटी आ भी जाती है तब भी आपको Bank pension loan नहीं देगी। और जो लास्ट कंडीशन है वो आ जाती है प्री पेमेंट चार्जेस को लेकर। प्री पेमेंट चार्जेस का मतलब है अगर आप अपनी Pension loan को समय से पहले ही क्लोज कर देते हैं तो बहुत सारे Bank उसके एवज में pre payment closure charges charge करती है।
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अभी तीन परसेंट चार्ज कर रही है, कुछ Bank यहाँ पर वन परसेंट करती है तो कुछ Bank यहाँ पर नील चार्जेस चार्ज करती है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, जिस Bank में जाकर आप अपनी Family Pension loan को अप्लाई कर रहे हैं तो उस Bank में आपकी कितनी प्री पेमेंट क्लोजर चार्जेस है उसको पहले ही पूछ लीजिएगा, जिससे कि फ्यूचर में आपको परेशानी ना सहना पड़े। लेकिन अगर आपने कोई दूसरी एक Pension loan apply कर रखी है और उस Pension loan को देने के लिए पहले Pension loan को क्लोज करना पड़ेगा, तो उस सिचुएशन में Bank आपसे एक भी pre payment closure charges charge नहीं करती है। अब बातें कर लेते हैं थोड़ी सी interest rate के बारे में। तो interest rate भी अलग-अलग बैंकों की अलग-अलग होती है और interest rate regular pension loan या फिर जो Family Pension loan है उसकी सेम ही होती है। रेगुलर Pension loan की अगर हम स्टेट Bank ऑफ इंडिया की बातें करें तो eleven point two zero percent है interest rate, तो वहीं पर Punjab National Bank की eleven point seven five percent है, तो किसी Bank में ट्वेल्व परसेंट है, तो किसी Bank में eleven point two five percent है। तो interest rate अलग-अलग बैंकों की अलग-अलग होती है। आपने जिस भी Bank में अपनी Family Pension loan को अप्लाई किया है उस Bank में जाकर आप पूछ लीजिएगा आपकी जो लोन है उसके अगेंस्ट में Bank आपसे कितनी एज ए इंटरेस्ट चार्ज करेगी फॉर Family Pension loan. अब Family Pension loan को अप्लाई करने के बाद Guarantor का रोल काफ़ी ज़्यादा अहम हो जाता है। रेगुलर Pension loan में Guarantor का रोल इतना अहम नहीं होता है, क्योंकि रेगुलर Pensioner की अगर death हो जाती है तो उनके बिहाफ में उनके स्पाउस को पेंशन मिल जाती है, तो उन पेंशन अमाउंट से ही जो Pension loan है उसको एडजस्ट कर दिया जाता है। लेकिन Family Pension loan में जो Guarantor है वो फुल्ली एक Guarantor के तौर पर ही काम करती है। तो अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने Family Pension loan की किसी भी लोन अमाउंट में Guarantor का रोल अदा किया है तो आपकी काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर बढ़ जाती है अगर फैमिली Pensioner की death हो जाती है तो। अब जब भी Documents की बातें करते हैं तो Guarantor की Documents भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अहम हो जाता है Family Pension loan के केस में। अब Family Pension loan को जब अप्लाई करते हैं तो उसके साथ साथ जो लोन की Documents है उसे तो फिलअप करना ही पड़ता है, साथ में जो फैमिली Pensioner है उनको पीपीओ की डॉक्यूमेंट देनी पड़ती है, साथ में अपनी केवाईसी डॉक्यूमेंट देनी पड़ती है, Bank की स्टेटमेंट देनी पड़ती है और जो पीपी जो उनकी पेंशन पेमेंट है जो रिसिप्ट है वो भी दे देना पड़ता है। लेकिन जो Guarantor है उनको भी यहाँ पर कंप्लीट डॉक्यूमेंटेशन करना पड़ता है और बहुत सारे Bank उन्हीं को एज ए Guarantor एक्सेप्ट करती है जिनकी कोई भी सरकारी नौकरी हो रही हो। अगर आप एक प्रोफेशनल है या फिर कोई बिजनेसमैन है तो आप एज ए Guarantor तो मुझे नहीं लगता स्टेट Bank ऑफ इंडिया या फिर पीएनबी में फॉर Family Pension loan आपको Guarantor के तौर पर वो एक्सेप्ट करेंगे। तो यहाँ पर Guarantor काफ़ी अहम रोल अदा करते हैं, क्योंकि अगर लोन किसी कारणवश ख़राब हो जाती है, अगर Pensioner जो फैमिली Pensioner है उनकी death हो जाती है और उनके बाद उनकी लोन को उनके फैमिली मेम्बर क्लोज नहीं करते हैं तो आपके सिविल स्कोर पर भी इसका असर पड़ सकता है। तो फ्यूचर में ये काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक आपके लिए हो सकते हैं। तो किसी को भी गारंटी देने से पहले ज़रा सोच लीजिएगा, उनके जाने के बाद उनकी जो लोन अमाउंट है उसको रिपेमेंट करने की उनके फैमिली मेम्बर के पास कैपेबिलिटी है या फिर नहीं। अगर है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो Guarantor के तौर पर मुझे नहीं लगता आपको as a guarantor family pensioner को गारंटी देने की आवश्यकता है। तो ये मैं सिर्फ और सिर्फ Guarantor को ध्यान में रखकर ही ये बात कह रहा हूँ।
तो मेनली यही है Family Pensioner loan। अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो on behalf of the death of the pensioner pension ले रहे हैं और आपको अर्जेंटली पैसे की आवश्यकता आन पड़ी है तो आप अपने Bank में जाकर Family Pension loan को अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, आपको एक रेगुलर इनकम वाले Guarantor की आवश्यकता पड़ सकती है। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।